हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है गूगल क्लासरूम ओपन नहीं हो पा रहा है विंडो इलेवन के अंदर, तो उसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, गूगल क्लासरूम जिस भी ब्राउजर के ऊपर आप ओपन करते हैं उस ब्राउजर को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डॉट डॉट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, हिस्ट्री के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे भी डॉट डॉट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको क्लियर ब्राउजिंग डाटा दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। तो ये चीज हर एक ब्राउजर के अंदर होता है। किसी भी ब्राउजर के अंदर आप जिसके अंदर क्लासरूम ओपन कर रहे हैं उस ब्राउजर के अंदर आपको हिस्ट्री डाटा ओपन कर लेना है। उसके अंदर आपको क्लियर ब्राउजिंग डाटा के लिए मिल जाएगा। तो वहां पे आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्राउजिंग हिस्ट्री को अनटिक कर देना है, बाकी चीज को आप टिक मार्क कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे क्लियर now पे क्लिक कर देना है। क्लियर now पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये सारा क्लीन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार पे आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च कर लेना है device manager. Device manager search करते हैं, यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे डिस्प्ले दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा जो भी डिस्प्ले कार्ड होगा, यानी जो भी ग्राफिक कार्ड होगा, या नहीं तो ग्राफिक कार्ड नहीं है तो यहाँ पे आपको डिस्प्ले एडेप्टर दिख जाएगा। उसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे अपडेट ड्राइवर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्राउज my computer दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे let me pickup पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा जो भी एडेप्टर होगा उसका ड्राइवर यहाँ पे आपको दिख जाएगा, उसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉलेशन होना शुरू हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे वेट करना है। इसके बाद इस तरह से यहाँ पे सक्सेसफुल लिखा हुआ आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसको यहाँ से क्लोज कर देना है, इसको भी यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे विंडो अपडेट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, विंडो अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे चेक फॉर अपडेट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है।
क्लिक करते हैं, जो भी अपडेट होगा यहाँ पे आपको लिस्ट आ जाएगा, उसको आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल होने देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आप सिस्टम को रीस्टार्ट कर लीजिएगा। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप इसको चेक कर सकते हैं, जो ये प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.